दोस्तों जय महाकाली, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों आज मैं बहुत दुर्लभ वस्तु आप लोगों के समक्ष लेकर आया हूं, जो कि धन प्राप्ति के लिए और आपके घर के धन को बढ़ाने के लिए बहुत ही विशेष माना जाएगा। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि कांसे, असली शुद्ध कांसे के असली सिद्ध प्राचीन kuber kalash आप लोगों के समक्ष लेकर आया हूं, जो कि प्राचीन विधि से सिद्धिकरण करके इसको घर में रखा जाता है धन रखने के स्थान पे। दोस्तों इस चमत्कारी कलश को घर में रखने से अखंड रूप से घर में धन की वृद्धि होती है, घर में सकारात्मक जो ऊर्जाएं होती हैं वो और ज़्यादा स्ट्रांग बनती हैं, घर से हर प्रकार की जो नकारात्मक शक्तियां होती हैं उनका खात्मा होता है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि ये जो सुंदर कलश है ये शुद्ध कांसे का बनाया जाता है और इसको लक्ष्मी विधि से सिद्धिकरण करके इसको अभिमंत्रित करके धन रखने के स्थान पे रखा जाता है। दोस्तों इस कलश में बहुत सारी ऐसी दुर्लभ वस्तुएं डाली जाती हैं जो कि तंत्र में बहुत ही उपयोगी मानी जाती हैं और बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली और प्रयोगित मानी जाती है धन को खींचने के लिए। दोस्तों ये चमत्कारी जो कलश है यह पूर्णतः तांत्रिकी कलश माना जाता है, क्योंकि इस कलश को घर में रखने से फिर कभी भी आपके घर में धन की कमी नहीं आएगी। दोस्तों इस चमत्कारी कलश को श्री कुबेर कलश कहा जाता है। इस चमत्कारी कलश को घर में रखने से कभी भी आपके घर में धन की कमी नहीं आएगी, दरिद्रता नहीं होगी, घर के परिवार के जो जन होते हैं उनको कभी भी धन की कमी नहीं आ सकती है। दोस्तों सर्वप्रथम इस चमत्कारी कलश के अंदर बिल्ली की जेर को रखा जाता है, जो कि मर्जारी तंत्र से अभिमंत्रित की हुई होना चाहिए। दोस्तों दुर्लभ और असली बिल्ली की जो गर्भ नाल होती है ये धन को खींचने का कार्य करती है और घर में धन की वृद्धि को बढ़ाती है। दोस्तों तंत्र शास्त्र में धन वृद्धि के लिए इस वस्तु को सबसे उत्तम माना जाता है, जो कि बहुत चमत्कारी होती है, शक्तिशाली होती है और रेयर होती है। तंत्र में इसका प्रयोग सर्वप्रथम पहले मर्जारी तंत्र से सिद्धि करके किया जाता है। दोस्तों दूसरे स्थान पर होती है जंगली काली हल्दी, जिसको लक्ष्मी का tantra से अभिमंत्रित करके इस कलश में स्थान दिया जाता है। दोस्तों जब तंत्र में इस्तेमाल करने वाली वस्तुओं की मात्रा ज़्यादा होती है, अलग-अलग प्रकार से अलग-अलग विधियों से अभिमंत्रित करके इन शक्तिशाली वस्तुओं को अगर एक साथ एकत्रित करके अभिमंत्रित किया जाए तो ये अपने आप में बहुत ही बड़ी शक्ति मानी जाती है। इन कलश का प्रयोग प्राचीन समय से ही धन प्राप्ति के लिए किया जाता है। तो काली हल्दी जो होती है धन प्राप्ति के लिए विशेष मानी जाती है। दोस्तों दूसरे स्थान पर होता है सिद्ध किया हुआ लघु नारियल, जो कि असली होना चाहिए। लघु नारियल बहुत नकली मिलते हैं आज के समय में। आप लोग देख सकते हैं कि लघु नारियल असली कैसा होता है, इसको लक्ष्मी विधि से सिद्धिकरण करके इस कलश में स्थान दिया जाएगा।
दोस्तों, तीसरे नंबर पर होती है सबसे शक्तिशाली तंत्र में प्रयोग करे जाने वाली, जिसका काम प्रोटेक्शन, धन की वृद्धि, अखंड रूप से धन की प्राप्ति के लिए सिद्ध किया हुआ असली बगनखी का जोड़ा, जो कि तंत्र शास्त्र में सबसे चमत्कारी माना जाता है। आज के समय में ये बहुत ज़्यादा विलुप्त हो गया है, इसका मिलना लगभग नामुमकिन होता है, लेकिन हम लोग खोज करके कहीं ना कहीं से आप लोगों के लिए ऐसी दुर्लभ सामग्री लेकर आते हैं जो कि आप लोगों का कल्याण करे, जीवन में हर परिस्थिति को सही बनाए। तो कलश में इसका विशेष स्थान दिया जाता है क्योंकि तंत्र में बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली इस वस्तु को माना जाता है। दोस्तों, इसके बाद इस कलश में स्थान दिया जाता है असली मोती शंख को, जो कि लक्ष्मी विधि से, श्वेत लक्ष्मी विधि से सिद्धिकरण करके इसमें रखा जाता है। धन की वृद्धि के लिए सागर मंथन में भी सर्वप्रथम मोती शंख का ही उत्पन्न उत्पत्ति दी गई थी। मोती शंख जिस घर में होता है, धन की कमी उस घर में कभी भी नहीं होती है। दोस्तों, आप लोग देख लीजिए असली शुद्ध मोती शंख कैसा होता है और ये बहुत चमत्कारी होता है। यदि धन रखने के स्थान पे आप रखते हैं तो जीवन से हर तरह की जो खराब परिस्थिति, विकट परिस्थिति होती है या दरिद्रता होती है, वो खत्म होती है। तो मोती शंख का प्रयोग इसमें विशेष माना जाएगा। दोस्तों, शुद्ध पीली हल्दी जो कि पूर्णतः साबुत होना चाहिए और इसका प्रयोग बहुत ही शुभ माना जाता है। ये इन सभी वस्तुओं को जो नकारात्मक शक्तियां होती है इससे बचाने का कार्य करती है और अच्छे मंत्रों की शक्ति से जागृत करके इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, पांचमुखी रुद्राक्ष इसमें डाला जाता है जो कि शिव रुद्र शक्तियों से अभिमंत्रित होता है, जो कि सुरक्षा कवच का कार्य करता है। दोस्तों, तांत्रिकी जो वस्तुएं होती हैं उन वस्तुओं की शक्ति को बनाए रखने के लिए और एक जगह एकत्रित करने के लिए इस विशेष रुद्राक्ष का महत्व बहुत ही ज़्यादा माना जाता है, इसलिए इस कलश में इसको भी स्थान दिया जाएगा। दोस्तों, जंगली कोड़ी का भी इसमें प्रयोग किया जाता है। इस कोड़ी को तांत्रिकी कोड़ी भी कहा जाता है और धन को खींचने के लिए ये विशेष मानी जाती है। काफ़ी दुर्लभ ये कोड़ी होती है और इस कोड़ी का प्रयोग तांत्रिकी लक्ष्मी को प्राप्ति के लिए इसका विशेष प्रयोग किया जाता है। इस कलश में इसको रखा जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली इस कलश को अकेली ये वस्तु बनाती है। दोस्तों, इसका मिलना भी बहुत ज़्यादा विलुप्त होता है। जिस व्यक्ति के घर में ये असली चमत्कारी कोड़ी होती है उस घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती। तो हमारे विशेष कलश को इसकी उत्पत्ति दी जाएगी। दोस्तों, सुपारी, जंगली बादाम अभिमंत्रित करके इसमें विशेष रूप से रखी जाती है जो कि दिव्य मानी जाती है और इन चीज़ों का हर जगह पर विशेष महत्व होता है। दोस्तों, इसके बाद महत्वपूर्ण विधियों से अभिमंत्रित करके असली गौरचना और कस्तूरी युक्त एक दिव्य कवच बनाया जाता है। कुछ विशेष मंत्रों की सिद्धि से इसको बंद करके, इन कवच के अंदर इस शक्तियों को बंद करके इस कवच का यानी ताबीज का निर्माण शुद्ध चांदी से किया जाता है, जो कि पूर्णतः कुबेर भगवान और लक्ष्मी देवी के प्रतिरूप की सिद्धि से इसका निर्माण किया जाता है, जो कि बहुत शक्तिशाली इस कवच को, इस संपूर्ण कलश को ये वस्तु बनाती है। दोस्तों, ये तांत्रिकी वस्तुएं हैं। तंत्र में हर चीज़ों का चयन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। दोस्तों, सुलेमानी हकीक जो कि धन वर्षा का कार्य करता है, जीवन में हर संकट को मिटाने का काम करता है। अगर असली अभिमंत्रित तंत्र विधि से सिद्धिकरण किया हुआ सुलेमानी हकीक आप धन प्राप्ति की जगह पर रखते हैं या धन प्राप्ति मंत्रों से सिद्धि करके जीवन में इस्तेमाल करते हैं या धन रखने के स्थान पर रखते हैं, तो गुप्त रूप से आपके घर में धन प्राप्ति के द्वार खुलते हैं। जीवन में हर जगह से, हर दिशा से आपके घर में धन की प्राप्ति होने लगती है। यह विशेष माना जाता है धन की प्राप्ति के लिए, इसलिए इस कलश में इसको भी विशेष स्थान दिया जाता है। दोस्तों, इसके बाद कई तरह के महत्वपूर्ण तांत्रिक जो शक्तिशाली वस्तुएं आती हैं, उनमें सफ़ेद आकड़ के पुष्प और साथ में सफ़ेद पलाश के पुष्पों को डाला जाता है। दोस्तों, ये सफ़ेद पुष्प जो आप देख रहे हैं, ये सफ़ेद पलाश के पुष्प हैं, जो कि जब पुष्प का बांधा होता है, जब सफ़ेद पलाश लगते हैं, उस समय इनको प्राप्त किया जाता है। तांत्रिकी शक्ति में, तंत्र शास्त्रों में इनका प्रयोग धन प्राप्ति के लिए काफ़ी शुभ बताया गया है। माना जाता है कि जिस व्यक्ति के घर में ये होते हैं, वो व्यक्ति कभी भी निर्धन नहीं बन सकता है। दोस्तों, सफ़ेद कोड़ी का प्रयोग भी इसमें किया जाता है। धन प्राप्ति के लिए सभी लोग जानते हैं कि जो हल्की पीली कोड़ी आती है, जिसको श्वेत कोड़ियाँ भी कहा जाता है, उन कोड़ी को भी अभिमंत्रित करके इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, देख सकते हैं कि ये कोड़ी अंदर से काली होती है और इन्हीं कोड़ी को असली कोड़ी कहा जाता है। इन कोड़ियों का स्थान धन प्राप्ति के लिए माना जाता है और देवी लक्ष्मी जी का यह प्रतिरूप कहा जाता है, जो कि बहुत विशेष होती है, धन प्राप्ति के लिए बहुत अच्छी और शुभ मानी जाती हैं। तो हम इसका प्रयोग हमारे कलश में करेंगे। दोस्तों, इसके बाद आप देख सकते हैं जैसे लवंग हुई, इलायची हुई, इसका जोड़ा भी इसमें रखा जाता है, लौंग का जोड़ा इसमें रखा जाएगा और इलायची एक ही मात्रा में रखी जाएगी। ये बहुत शुभ माना जाता है, शक्तिशाली होती हैं। इनका प्रयोग करने से इन सभी चीज़ों में सात्विकता आती है और ये हर प्रकार की जो सुगंध होती है उनका प्रयोग करके इन तांत्रिकी शक्तियों में तंत्र शक्ति को बनाए रखने का कार्य करती है। दोस्तों, साथ में आप लोग देख सकते हैं जैसे माँ कामाख्या देवी का सिंदूर लगभग पाँच ग्राम की मात्रा में इस कलश में रखा जाता है। इस दिव्य सिंदूर का वर्णन मैंने बहुत सारी वीडियो में बताया गया है कि ये बहुत शक्तिशाली होता है। तंत्र में इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा किया जाता है। विद्वेषण शक्तिशाली शत्रु शमन विधियों से अभिमंत्रित, सुरक्षा घेरों से अभिमंत्रित, धन प्राप्ति के योग्यों से युक्त इस चमत्कारी सिंदूर का प्रयोग इस कलश में किया जाएगा। दोस्तों, ये सिंदूर जो होता है ये कामाख्या देवी धाम से प्राप्त होता है। तंत्र में इसका प्रयोग बहुत सारी विधियों में पूरा करने के लिए किया जाता है। शक्तिशाली और ये बहुत अच्छा दुर्लभ सिंदूर इसको कहा जाएगा, जो कि हम हमारे कलश में इसको स्थान देते हैं, तब जाके इस संपूर्ण कलश का निर्माण होता है। दोस्तों, आसाम से ही प्राप्त, नेपाल और आसाम की बॉर्डर से ही एक प्राप्त बहुत ही दुर्लभ काला सिंदूर होता है, जो कि नेपाली या ओघड़ तंत्र में इसका प्रयोग किया जाता है। ये शक्तिशाली दो ग्राम की मात्रा में केवल सिंदूर डालने से आपका जो kuber kalash है इसकी शक्तियाँ एक हजार गुना बढ़ जाती हैं। दोस्तों, देवी काली का प्रतिरूप इस सिंदूर को माना जाता है। इस कलश के लिए ये भी बहुत ही ज़्यादा विशेष माना जाता है। दोस्तों, इसके साथ साथ जैसे काले धतूरे के दुर्लभ बीज भी इसमें इस्तेमाल किए जाते हैं, जो कि काफ़ी शक्तिशाली होते हैं, रेयर होते हैं। साथ में पलाश की डाल और साथ में एक चमत्कारी और असली मोहिनी का प्रयोग भी इनके ऊपर किया जाता है। आप लोग देख सकते हैं कि यह मोहिनी जड़ी है। दोस्तों, मोहिनी जड़ी दो प्रकार की होती है। एक वशीकरण के लिए होती है, जिसको पुष्प मोहिनी जड़ी कहा जाता है, और ये जो मोहिनी जड़ी होती है यह हिमालय पर्वत से ही प्राप्त एक प्रकार की जड़ी होती है, जिसको मोहिनी जड़ी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, इन दुर्लभ वस्तुओं को इस कलश में डाला जाता है, जो कि बहुत ही दिव्य और शक्तिशाली इस कलश को बनाती हैं। दोस्तों, इन सभी संपूर्ण चीज़ों के निर्माण से इस कलश का निर्माण किया जाता है। दोस्तों, ये तंत्र में बहुत ही विशेष माना जाता है धन की प्राप्ति के लिए। ऐसा चमत्कारी, शक्तिशाली, दुर्लभ कलश आप हम लोगों से प्राप्त कर सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा लाभकारी आपके जीवन में सिद्ध हो सकता है धन की प्राप्ति के लिए, जीवन में हर कार्यों को बहुत ही आसानी से, अनुकूलता से बनाए रखने के लिए। दोस्तों, इस दुर्लभ कलश को घर में रखने से कभी भी आपके घर में धन की कमी नहीं हो सकती है, कभी भी आपके घर में लक्ष्मी रुष्ट नहीं हो सकती है। दोस्तों, स्थायी लक्ष्मी जी के वास के लिए इन दुर्लभ कलशों का प्रयोग आप लोग घर में कर सकते हैं, जो कि आपके जीवन को बहुत अच्छा बनाती हैं, शुभ बनाती हैं, लाभकारी बनाती हैं। दोस्तों, ये प्राचीन तंत्र है। तंत्र में की गई कोई भी विधि कभी भी गलत नहीं होती है, कभी भी फेल नहीं होती है। प्राचीन विधियों से ही इस कलश का निर्माण किया गया है। प्राचीन विधि से ही इन कलशों को सिद्ध अभिमंत्रित किया जाता है। शुद्ध और असली तंत्र से, तांत्रिकी विधियों से, कुछ गुप्त चीज़ों से इनको अभिमंत्रित किया जाता है, जो कि लगभग पाँच दिन में इसका निर्माण पूरा होता है, मतलब ये अभिमंत्रित किए जाते हैं। दोस्तों, इन कलश को विशेष बनाया जाता है शुद्ध कांसे से, ताकि देवी लक्ष्मी की जो सभी समस्त वस्तुएं होती हैं इसमें सुरक्षित रह सकें और इस कलश का जीवन भर आप लोगों को अच्छा लाभ मिलता रहे। दोस्तों, धन रखने के स्थान पे इसको विशेष विशेष मुहूर्तों में रखा जाता है। इसको रखने से घर में धन की कमी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है, धन आप लोगों के आगे पीछे भागने लगता है। दोस्तों, ऐसे दुर्लभ कलश आप हम लोगों से प्राप्त कर सकते हैं जो कि आपके जीवन में सौभाग्य की प्राप्ति के लिए विशेष माने जाएंगे, धन की प्राप्ति के लिए विशेष माने जाएंगे और जीवन से हर प्रकार के कष्टों को खत्म करेंगे। जय महाकाली।